Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे मेरी मम्मी हमेशा मेरा मूड ठीक कर देती हैं, हमने उसका मूड ठीक कर दिया, अब बस खाना ही उसका मूड ठीक कर सकता है, ये खबर तुम्हारा मूड ठीक कर देगी। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस जिनमें हम किसी का मूड ठीक करने के बारे में बात करते हैं, इनको English में बोलने के लिए हम चीयर समवन अप का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है किसी का मूड ठीक कर देना। इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, इसके बाद चीयर आता है, इसके बाद ऑब्जेक्ट नाउन या फिर ऑब्जेक्ट प्रोनाउन, इन दोनों में से कोई एक आता है। अगर किसी का नाम ले रहे हैं तो नाउन आएगा और अगर नाम नहीं ले रहे हैं तो प्रोनाउन आएगा, जैसे कि me, you, him, her, us, them. इस ऑब्जेक्ट में हम उसको मेंशन करते हैं जिसका मूड ठीक कर देने के बारे में हम अपने सेंटेंस में बात कर रहे हैं और लास्ट में अप आता है। यहाँ पर ये जो चीयर है ये as a main verb use होता है, जो कि सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज भी हो सकता है, जैसे कि चीयर्स, चीयर्ड, चीयरिंग। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। मेरी मम्मी हमेशा मेरा मूड ठीक कर देती हैं। My mother always cheers me up. My mother always cheers me up. हमने उसका मूड ठीक कर दिया। We cheered her up. We cheered her up. अब बस खाना ही उसका मूड ठीक कर सकता है। Now only food can cheer him up. Now only food can cheer him up. ये खबर तुम्हारा मूड ठीक कर देगी। This news will cheer you up. This news will cheer you up. तुम उसका मूड ठीक क्यों नहीं करते? Why don't you cheer her up? Why don't you cheer her up? क्या इस गिफ्ट ने उसका मूड ठीक कर दिया? Did this gift cheer him up? Did this gift cheer him up? अब एक सेंटेंस आपके लिए, बारिश ने मेरा मूड ठीक कर दिया, इसको हम English में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे मेरे रोज़ आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। चलिए अब हम मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।